Hello friend, welcome to our channel. आज हम लोग बिहार के इतिहास के बारे में कुछ बातें जानेंगे, तो चलिए शुरू करते हैं। बिहार भारत के पूर्वी भाग में स्थित एक विशेष राज्य, जो कि ऐतिहासिक दृष्टिकोण से भारत का सबसे बड़ा केंद्र है, या फिर ऐसा कहना गलत नहीं होगा कि भारत बिहार के बिना अधूरा है। बिहार का नाम संस्कृत और पाली शब्द विग्रह से लिया गया है, जिसका अर्थ होता है निवास। वर्तमान स्थिति में लगभग इस क्षेत्र में कई बौद्ध भिक्षु विग्रह करते थे, जो प्राचीन और मध्यकाल में बौद्ध भिक्षुओं का निवास था। दुनिया के बहुत से हिस्सों में लोग पढ़ना लिखना भी नहीं जानते थे। उस समय शिक्षा का सबसे बड़ा केंद्र नालंदा विश्वविद्यालय बिहार में स्थित था। बिहार की ही भूमि पर बहुत सारे राजाओं और सम्राटों का जन्म हुआ, जैसे अशोक, अजातशत्रु, बिम्बिसार। भारत के प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का जन्म भी बिहार में ही हुआ। सिखों के दसवें गुरु गुरु गोविंद सिंह जी का जन्म भी बिहार की राजधानी patna में ही हुआ। जैन धर्म और बौद्ध धर्म से संबंधित ग्रंथों में मिली जानकारी के आधार पर छठवीं शताब्दी ईसा पूर्व में वाजजी को गणतंत्र के रूप में स्थापित किया गया। गौतम बुद्ध के जन्म से पहले यह भारत का पहला ज्ञात गणराज्य भी बना। छह सौ चौरासी ईसा पूर्व में स्थापित हर्यक राजवंश ने राजगृह, आधुनिक की राजगीर शहर से मगध पर शासन किया था। इस राजवंश के दो प्रसिद्ध राजा बिम्बिसार और उसके पुत्र अजातशत्रु थे। अजातशत्रु ने अपने पिता को सिंहासन के चलते कैद किया था। अजातशत्रु ने पाटलिपुत्र शहर की स्थापना की, जो बाद में मगध की राजधानी भी बना। उसने युद्ध की घोषणा की और वाजजी को जीत लिया। हर्यक वंश का पालन शिशुनाग वंश ने किया। बाद में नंदा राजवंश ने बंगाल और पंजाब तक फैला एक विशाल मार्ग पर शासन किया। नंदा राजवंश का स्थान मौर्य साम्राज्य ने ले लिया, जो भारत का पहला साम्राज्य था। मौर्य साम्राज्य और बौद्ध धर्म का क्षेत्र उस क्षेत्र में उत्पन्न हुआ जो अब आधुनिक का बिहार बनता है। मौर्य साम्राज्य जो 325 ईसा पूर्व में मगध में उत्पन्न हुआ था, चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा स्थापित किया गया था, जो मगध में पैदा हुए थे, जिनकी राजधानी पाटलिपुत्रा यानी आधुनिक की patna थी।
चोल वंश के राजेंद्र चोल ने ग्यारहवीं शताब्दी में बिहार और बंगाल पर आक्रमण किया था। बौद्ध धर्म मोहम्मद बिन बख्तियार खिलजी के आक्रमण के कारण घट गया, जिसके दौरान नालंदा विश्वविद्यालय और विक्रमशिला विश्वविद्यालय के साथ साथ कई विहार नष्ट हो गए। पाल साम्राज्य के पतन के बाद चेरो वंश ने बिहार के कुछ हिस्सों पर बारहवीं शताब्दी से लेकर सोलहवीं शताब्दी में मुगल शासन तक शासन किया। 1540 में पठान सरदार शेर शाह सूरी ने मुगलों से उत्तर भारत ले लिया और दिल्ली को अपनी राजधानी घोषित किया। सत्रह तक बंगाल के नवाब मीर जफ़र को नवाब बनाया गया था। बंगाल में दूसरी बार सत्रह में कंपनी द्वारा लड़ाई के बाद कटवा, गिरिया, उदयनाल में चार लड़ाइयाँ पराजित होने के बाद अवध के नवाब शुजाउद्दौला और मुगल सम्राट शाह आलम द्वितीय ने काशी के राजा बलवंत सिंह ने मीर कासिम के साथ गठबंधन किया। patna के पश्चिम में लगभग 130 किलोमीटर दूर गंगा नदी के तट पर स्थित बिहार के एक क्षेत्र में छोटा सा शहर बक्सर में 22 अक्टूबर 1764 को ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की कमान हेक्टर मुनरो के द्वारा और मीर कासिम की संयुक्त सेनाओं के बीच लड़ाई की गई थी। यह लड़ाई ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की एक निर्णायक जीत थी। 1765 में इलाहाबाद की संधि द्वारा युद्ध को समाप्त किया गया था। बक्सर की लड़ाई के बाद ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने बिहार, बंगाल और उड़ीसा के लिए दीवानी अधिकार प्राप्त किया। उपजाऊ भूमि, पानी और कुशल श्रम के समृद्ध संसाधनों ने 18वीं शताब्दी में विदेशी समाजवादियों, विशेष रूप से डच और ब्रिटिश को आकर्षित किया था।
संस्कृति का सार बिहार है, गौरव अपार बिहार है। ये धरती महावीर बुद्ध की, स्वतंत्रता के युद्ध की, ये राजनीति की शुद्धि की। परिवर्तनों की पुकार है, गंगा की धार बिहार है।